नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपका स्पीकर साउंड कितना ही बड़ा क्यों ना हो, लेकिन अगर उसमें आपका एक tweeter नहीं लगाते हैं तो आपके साउंड की क्वालिटी एकदम बेकार समझ लीजिए होती है। क्योंकि जो आप tweeter लगाते हैं तो इससे आपका ट्रेबल निकलता है और जो आपका स्पीकर होता है वो बेस ट्रेबल दोनों मिला के निकालता है, इसलिए वहाँ पे ट्रेबल पूरा नहीं मिलता। ट्रेबल मतलब झनकार आपको अच्छी तरीके से नहीं मिलता है। स्पीकर हमारा जो होता है वो बेस देता है और जो tweeter होते हैं वो हमको झनकार देते हैं। तो दोस्तों ऐसे में काफ़ी लोग क्या करते हैं, मान लीजिए आप नया साउंड कोई बनाते हैं और उस पर स्पीकर का कनेक्शन कर देते हैं और जब वहाँ पे जैसे इस तरह का कोई स्पीकर है तो यहाँ पे कनेक्शन आप कर देते हैं, किसी भी तरह का हो सकता है आपका आठ इंची, छः इंची, पाँच इंची। तो अगर उस पर आप देखिए जो दो वायर उठा के आप आपके एम्पलीफायर से आ रहा है इस पर जोड़ते हैं, ठीक है, यहाँ से जोड़ के आप एम्पलीफायर में लगा देते हैं। तो कुछ लोग गलती कर देते हैं ये कि यहाँ से दो तार उठाते हैं, आपका जो tweeter का ये दो कनेक्शन करने का पॉइंट है, यहाँ से दो तार उठाते हैं और यहाँ पे लगा देते हैं। तो ये बजता तो है लेकिन वो कितना देर चलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपका एक मिनट चलेगा या एक घंटा चलेगा या दो दिन चलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं होती वो कब ख़राब हो जाए। तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपके स्पीकर में tweeter का कनेक्शन करने का प्रॉपर तरीका क्या होता है जिससे आपका tweeter जल्दी से ख़राब न हो। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो अभी दोस्तों आप जैसे मान लीजिए एम्पलीफायर से जो वायर आपका आ रहा है, ठीक है, वो कहाँ जोड़ते हैं। जैसे एम्पलीफायर का वायर आया तो इसे आप डायरेक्ट अपने स्पीकर पे जोड़ देते हैं। आपका बूफर स्पीकर हो सकता है या सादा स्पीकर हो सकता है, ठीक है। इस तरह से आप दोनों वायर देखिए यहाँ पे जोड़ देते हैं, ठीक। ये आपका स्पीकर कनेक्शन हो गया, इसमें कोई भी कंपोनेंट लगाने की हमको ज़रूरत नहीं होती है। तो अब यहाँ पे हमको ये tweeter अटैच करना है। जैसे मान लीजिए ये tweeter हमको अटैच करना है या ये कोई भी tweeter इस तरह का आपको इसमें अटैच करना है, तो हमें करना क्या होगा। देखिए वैसे तो आप सिंपली यहाँ पे अगर तार ऐसे देखिए यहाँ से हमें दोनों तार डायरेक्ट उठाना होता है यहाँ पे, ठीक है। आपका जो स्पीकर है जहाँ पे आपने दोनों वायर जोड़ा है उसी पे आपको दोनों वायर यहाँ से इसे जोड़ लेना है, ठीक। ये जोड़ लेने के बाद अब ये दोनों वायर अगर हम इस पे जोड़ देते हैं, ये गलती हम कर देते हैं, जैसे दोनों वायर यहाँ पे हम जोड़ देते हैं, तो ये गलती हमारा करने से हमारा tweeter जल्दी से ख़राब हो जाएगा। तो इसमें आपको करना क्या है कि आपको एक ले लेना है कैपेसिटर, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको कैपेसिटर ले लेना है 4.7 ये आपका 25 वोल्ट, 10 वोल्ट, आपका 35 वोल्ट, ठीक है, 35 वोल्ट या तिरसठ वोल्ट, 50 वोल्ट, कुछ भी आप ले सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। बस आपका यूएफ जो है वो आपका 4.7 होना चाहिए। अब ये 4.7 यूएफ कैपेसिटर लेने के बाद देखिए इसमें जो दो लेग होते हैं, एक बड़ा लेग प्लस होता है, छोटा वाला माइनस होता है। तो आपको करना क्या है, ये छोटे वाले लेग को यानी माइनस पॉइंट को यहाँ देखिए इस तरह से अपने tweeter के एक पॉइंट पे, यानी यहाँ इसके प्लस या माइनस किसी में भी जोड़ सकते हैं, चूँकि इसमें प्लस माइनस का सिंबल होता है, लेकिन आप यहाँ पे कनेक्शन उल्टा सीधा किसी भी तरह से करिए, आपका ये उसी तरह से बजेगा, साउंड में कोई प्रॉब्लम आपके नहीं आएगा, ठीक है। एक वायर आपको इस तरह से यहाँ जोड़ देना है। इसके बाद अब देखिए यहाँ पे ये दो वायर आपके आए हुए हैं, एक वायर यहाँ आपको डायरेक्ट इस तरह से जोड़ देना है, ठीक। ये एक वायर डायरेक्ट जोड़ देने के बाद जो दूसरा वायर है ये कैपेसिटर के आपके प्लस पॉइंट पे इसको जोड़ देना है। देखिए इस तरह से यहाँ पे ये प्लस पॉइंट पे आपको जोड़ देना है। बस इतना सा काम कर लेने के बाद आपका जो tweeter है वो लंबे समय तक काम करेगा। अब यहाँ से tweeter से देखिए कनेक्शन एक बार समझ लीजिए। ये जो दो tweeter के पॉइंट है, एक पॉइंट से डायरेक्ट हमारे Speaker पे चला जाएगा और जो दूसरे पॉइंट से एक कैपेसिटर का माइनस हमारे tweeter पे है और प्लस से यहाँ जो गया है ये हमारे Speaker के दूसरे पॉइंट पे चला गया। और ये जो दो वायर हमारा निकल रहा है ये हमारा वायर चला जाएगा अपने एम्पलीफायर में। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप अपने Speaker में tweeter का कनेक्शन करते हैं, चाहे आपका Speaker 5 इंची हो, 6 इंची हो, 8 इंची हो, 10 इंची हो, 12 इंची हो, सभी में कनेक्शन आपको इसी तरह से करना है। बस फ़र्क यही होगा कि जब आप Speaker आपका बड़ा होगा, जैसे आपका 12 इंची Speaker, तो उसके लिए आपको tweeter भी अलग लेना होता है। चूँकि उसमें आप <clears throat> देखते होंगे ज़्यादातर 12 इंच का जो Speaker हमारा एम्पलीफायर से बजता है तो उसका फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ ये सब tweeter काम नहीं करते, वहाँ अच्छी क्वालिटी के tweeter लगाने होते हैं। लेकिन कनेक्शन लगभग सेम होता है। किसी भी तरह का आपका साउंड मतलब साउंड सिस्टम हो तो उसमें आप जब tweeter लगाते हैं तो उसमें कैपेसिटर लगाना अनिवार्य है। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।